हेलो दोस्तों स्वागत अब सभी का my photography and photoshop youtube channel में दोस्तों कभी कभी क्या होता है कि जैसे हम photoshop में images open करते तो बहुत सारे images बहुत सारे images को white balance set करना होता है या फिर कुछ images दिखने में बहुत ही डल होती है तो उसके लिए हम normally level का use करते है या फिर कर्व का use करते है लेकिन photoshop में उसी level को या फिर उसी कर्व को use करने के लिए एक auto option दिया है उसमें total 4 algorithm रहते तो उसमें से बहुत सारे लोग इसका use नहीं करते तो आज हम क्या करेंगे level की मदद से auto level का option यूज करेंगे और हमारी जो images से आप देख सकते हमारे laptop screen पे दो images से आप पे open है तो पहले image में यहाँ पे आप देख सकते इसका white balance थोड़ा सा गलत है और दूसरी image में यहाँ पे image थुड़ी शी dull है या फिर उसमें contrast बहुत ही कम है ठीक है तो हम level की खाली level के मदद से auto option यूज करके इस image को edit करेंगे तो सबसे पहले हम इस image पे आते हैं इस image में हम क्या करेंगे सबसे पहले हम इसको smart object करेंगे smart object करने का कारण यह है कि अगर हम किसी कोई भी filter हमारे image को कोई भी filter आगर हम लगाते तो उस filter में हम double click करके व यहाँ पर मैंने क्या किया इसको convert to smart object किया अभी हम क्या करेंगे यहाँ पर जो adjustment layer है level तो level को हम यहाँ पर on करेंगे और on करते ही यहाँ यहाँ हमारा histogram है ठीक है तो mostly सभी Photoshop user इस level का use करते हैं यहाँ से लेकिन आज हम क्या करेंगे यहाँ पर आपको इस property के सामने आपको 3 lines म एक tab मिलेगा इसको हम click करेंगे click करते ही यहाँ पर algorithm है total chart enhance monochromatic contrast enhance per channel contrast find dark and light color enhance brightness and contrast तो यह total चार algorithm है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कोई भी एक algorithm को use करेंगे जो आपको image को बेहतरीन बना सकता है तो यहाँ पर हम सबसे पहले find and dark light color पर click करेंगे तो आप देख सकते ही कि एक ही algorithm में यह हमारा image यहाँ पर white balance भी हो गया अब हम क्या करेंगे यहाँ पर OK करेंगे OK करने के बाद simple हम यहाँ पर हमारा level यहाँ से adjust करेंगे तो यहापे आप देख सकते हैं यह image हमारा पहले ऐसे था और अभी यह हमारा ऐसे हो गया ठीक है तो यह before और यह after अभी हम क्या करेंगे इस image को edit करेंगे इसके लिए same वही pattern इसको पहले हम smart object में convert करेंगे और वापिस से यहापे level को on करेंगे लेवल को on करने के बाद यहापे property के सामने आपको auto option का एक tab मिलेगा इसको आपको click करना है click करते ही यहापे find and dark color या फिर आप दूसरे भी algorithm यहापे check कर सकते जो algorithm पर आपको आच्छा लगेगा उस पर आप तो यहापे enhance monochromatic contrast अगर हम लेते तो भी हमें अच्छा result मिल रहा है यहाँ से हम ok करेंगे फिर यहापे जो histogram पर जो value कम दिखाए दरे इसको हम यहाँ से बढ़ाएंगे ठीक है यहाँ पर आप देख सकते यह before और यह हमारी after ठीक है तो इस तरह से दोस्तों level का auto option यूज करके उनके जो algorithm में उनका यूज करके आप आपके images में जो dull images है जिसमें white balance का में उसका इस वीडियो की बहुस छोटी सी टिप थी अगर यह वीडियो आपको आच्छा लगा तो जरूर लाइक करना और subscribe करना ना बूलना दोस्तों तो आज ही इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में